गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं forest and wildlife resources के बारे में। पहले तो हम लोग जो इससे पहले प्रीवियस पढ़ चुके हैं उसका थोड़ा सा बैकअप ले लें। अभी तक हम लोग पढ़े हैं ecology and its relevance to man, मतलब पारिस्थितिकी क्या होती है और उसका मनुष्य जीवन में क्या उपयोग है, क्यों हम उसको पढ़ते हैं। ठीक है, आप लोग सारा वो पहला मेरा वीडियो देख चुके हैं। उसके बाद दूसरा हमने Natural Resources स्टार्ट किया था। प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे कैसे, उनके बारे में सारी डिटेल्स हमने आपको दी थी। अब ये हमारा उसी फेज का अगला वीडियो है Natural Resources में जो है, जो उसके टाइप्स हैं। जैसे पहला रिसोर्सेज जो हमारा है forest and wildlife resources. ठीक, आज जानो वन एवं वन्य जीव संसाधन क्या होते हैं और उनसे क्या-क्या इनका महत्व होता है। ठीक, आ-, आगे अगर हम लोग बात करेंगे इसके बाद हम लोग लैंड रिसोर्सेज पढ़ेंगे, एनर्जी रिसोर्सेज पढ़ेंगे जिसमें परमाणु ऊर्जा है, जैव ऊर्जा है, तापीय ऊर्जा है, ठीक, सारी आप पढ़ेंगे। ठीक, ऐसे जो है फ्लो में आप सारी पढ़ते चलेंगे, जल एनर्जी पढ़ेंगे। ठीक है, ऐसे सारे रिसोर्सेज संसाधन हमको आज मतलब धीरे-धीरे कवर करने हैं। तो आज हमारा जो एक रिसोर्स है वो हमारा एकदम फाइनली कंप्लीट हो जाएगा, जो है forest and wildlife resources. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज। तो वन एवं वन्य जीव संसाधन होता क्या है? सबसे पहले तो फॉरेस्ट कहेंगे किसे? भैया आप लोग देखते होंगे बहुत सारे पेड़ लगे होते हैं, ठीक, बहुत सारे पेड़ लगे होते हैं, जंगल है, झाड़ियाँ हैं, तो इन सबको मिला के हम क्या कहते हैं, फॉरेस्ट कहते हैं। ठीक, ये तो मतलब आम बात में हो गया। आम बात हमारी ये है कि भैया बहुत सारे पेड़ होंगे, झाड़ियाँ होंगे, श्रब्स, हर्ब्स, ठीक है ना, साग और जो तुम्हारे हैं सब मिला के जो हम क्या कहते हैं, इनको फॉरेस्ट कहते हैं। लेकिन अगर एक थ्योरेटिकल रूप में देखा जाए तो इसको परिभाषित किया गया है कि एक हेक्टेयर से अधिक होना चाहिए। लैंड एरिया जो हमारा है, यानी एरिया यानी क्षेत्रफल जो है हमारा कितना हो, वन हेक्टेयर से अधिक हो, और वहाँ पर जो वृक्षों की सघनता यानी डेंसिटी जो है, ट्री डेंसिटी, वो टेन परसेंट से अधिक होनी चाहिए। ठीक, डेंसिटी दस परसेंट से अधिक हो, एरिया हमारा एक हेक्टेयर से अधिक हो, तो उसे हम कहेंगे वन। भारत में अगर फॉरेस्ट कवर की बात किया जाए तो हमारा जो, अ, हमारा वन रिपोर्ट जो आई थी दो हज़ार उन्नीस की अभी हाल में, तो दो हज़ार उन्नीस की जो वन रिपोर्ट है उसके आधार पे अगर देखा जाए तो इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट हमारा फॉरेस्ट कवर है। ठीक, इस बार का हमारा कितना फॉरेस्ट कवर है, इक्कीस दशमलव छः सात परसेंट है, zero point five six percent बढ़ा है इस बार। अच्छा, इसके अलावा जो है हमारा थोड़ा बहुत वृक्ष भी है, ठीक है, मतलब अलग-अलग जो फुटकर में वृक्ष लगे हैं एक हेक्टेयर से कम वाले हैं वो हमारे लगभग टू पॉइंट सिक्स सेवन है, तो लगभग चौबीस साढ़े चौबीस परसेंट हमारा ये तुम्हारा वन एवं वृक्षावरण दोनों मिला के हो जाता है। ठीक, इक्कीस दशमलव छः सात हमारा फॉरेस्ट कवर है, लेकिन हमारी पॉपुलेशन को देख के हमारा जो फॉरेस्ट कवर है लगभग थर्टी थ्री प्रतिशत होना चाहिए। ठीक, तो इसका मतलब जितना हमारे पास है उसको तो हमें कंजर्व करना ही करना है, उतना तो हमें संरक्षित करना ही करना है, इसके अलावा हमें और वन लगाने की ज़रूरत है आगे। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर तो देखते हैं इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ फॉरेस्ट। भैया क्या ज़रूरत है फॉरेस्ट की, काय होने चाहिए? तो सबसे पहले तो वन प्रकृति की अमूल्य संपदा है भैया, ये सब बात बताने वाली है नहीं।
इसी को हरा सोना भी कहा जाता है भैया, इतना ही महत्वपूर्ण है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, ग्रीन गोल्ड भी कहते हैं। आप लोग अफीम को भी ग्रीन गोल्ड पढ़े होंगे, फॉरेस्ट को भी ग्रीन गोल्ड पढ़े होंगे, ठीक है। ऐसे जो है हमारे ये कॉन्सेप्ट बनते रहते हैं। कहीं कहीं दूध को सफ़ेद सोना कह देते हैं, कहीं कपास को सफ़ेद सोना कह देते हैं, ठीक। ऐसे जो है अगर वृक्षों में पूछा जाए कौन से वृक्ष को हरा सोना कहा जाता है, तो टीक के वृक्ष को हरा सोना कहा जाता है। तो ये सब जो है, ये सब कहने वाले हैं, कुछ लोग किसी को कह देते हैं, कुछ लोग किसी कह देते हैं। तो भैया पूरे वनों संपदा को भी हम हरा सोना यानी ग्रीन गोल्ड मानते हैं, ठीक। काला सोना पेट्रोलियम को मानते हैं, ठीक, बायोडीजल, जेट्रोफा वगैरह को। कुल उत्पादन का 33% जो हमारा जितने भी वन उत्पादन है उनका 33% हम लोग क्या करते हैं, भवन निर्माण में यूज करते हैं, घर बनाने में यूज करते हैं। और 50% इसका प्रयोग हम एनर्जी के रूप में करते हैं, ईंधन के रूप में करते हैं। पर्यावरण में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को संतुलित करने का यह काम करता है। वृक्ष जो हमारे होते हैं वो क्या करते हैं, श्वसन में हमारे क्या करते हैं, ऑक्सीजन को लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करते हैं, जैसे हम। लेकिन वो रिस्पिरेशन भी करते हैं, मतलब वो प्रकाश संश्लेषण भी करते हैं। और प्रकाश संश्लेषण में जो हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, उस कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करके ग्लूकोज बनाते हैं, यानी प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया के द्वारा खाना बनाते हैं, जिससे जो हमारा कार्बन जो हमारे वातावरण में बढ़ रहा होता है उसको मैनेज करते हैं। साथ ही वो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं वहीं से। जब वो ऑक्सीजन रिलीज करते हैं प्रकाश संश्लेषण में, जो ऑक्सीजन हम लोग कंजर्व करते हैं, तो ये वातावरण में क्या करते हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को मेंटेन करके रखते हैं, ठीक। वैसे तो हम लोग भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते रहें, पेड़ भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते रहें, तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाएगा, ऑक्सीजन धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ऑक्सीजन इनटेक करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। कब? रिस्पिरेशन, जब हम लोग श्वसन करते हैं। पेड़ भी श्वसन करते हैं तो वो ऑक्सीजन ही लेते हैं, लेकिन जब वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, यहाँ पर जो है लोग गलत बोलते हैं, कहीं कहीं मतलब बताते हैं कि हाँ पेड़ सांस में जो है कार्बन डाइऑक्साइड लेके ऑक्सीजन छोड़ता है, ऐसा नहीं है। पेड़ क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं। प्रकाश संश्लेषण में वो क्या करते हैं, CO2 के साथ में देखो ये अभिक्रिया होती है, CO2 के साथ में H2O मिलाते हैं, ठीक। ये तुम्हारे CO2 H2O मिलके अब क्या बनाता है, सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स बनाता है, यानी क्या बनाता है, ग्लूकोज बनाता है। इसी को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो जो हमारा CO2 है ये हमारा क्या होता है, रिलीज होता है, मतलब ये CO2 हमारा क्या है, कंजर्व हो जाता है, खत्म हो जाता है। CO2 खत्म होता है, इससे हमारी क्या बनती है, ऊर्जा भी बनती है, यानी ग्लूकोज भी बनता है, इसके अलावा हमारा ऑक्सीजन भी रिलीज होती है। अच्छा, तो इसे हमारा क्या करते हैं, ऑक्सीजन कार्बन को मेंटेन करते हैं। जल संसाधनों की पूर्ति में सूखे से बचाते हैं। भैया आप बारिश के लिए पेड़ बहुत ज़रूरी हैं। पेड़ क्या करते हैं, वाष्पोत्सर्जन द्वारा पेड़ ऊपर जो है क्या करते हैं, पानी को ऊपर पहुंचाते हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों में जो है बारिश के लिए पेड़ बहुत आवश्यक होते हैं। ये सब बातें आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग सब ग्रेजुएट हो चुके हैं। मृदा कटाव को कम करते हैं, सूखा, बाढ़, भूमि की उर्वरा शक्ति, भूस्खलन, मरुस्थलीकरण, जल प्लावन, इन सबको बचाते हैं यार, बाढ़ वाढ़ आने से रोकते हैं, ठीक है। जलवायु परिवर्तन को कंट्रोल करते हैं भैया, जब क्या करते हैं, कार्बन को एक्यूमुलेट कर लेते हैं अपने अंदर, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा क्या होता है, जलवायु परिवर्तन कम हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग कम हो जाएगा।
पक्षियों के लिए ये क्या, पक्षियों और पशुओं के लिए क्या करते हैं, हैबिटेट यानी घर का काम करते हैं। ठीक, वनों से इमारती लकड़ी जो है, इस यहाँ से इमारती लकड़ी तोड़ तोड़ के लाई जाती है, सब काम इसके सिग्निफिकेंस हैं, फ़ायदे हैं। इसके अलावा डिफॉरेस्टेशन किसे कहते हैं? भैया पेड़ काट दो, डिफॉरेस्टेशन है, लेकिन इसकी परिभाषा जो है एफ ने दी। एफ ने परिभाषा दी फूड एंड agriculture ऑर्गेनाइजेशन जो हमारा है 1945 में इसका गठन हुआ था। इसने जब अपनी परिभाषा दी तो क्या कहा कि अगर 90 प्रतिशत से अधिक ट्री क्राउन कवर का नष्ट कर दो तुम, ठीक, यानी जैसे पेड़ लगे थे खूब सारे, आपको बताए थे फॉरेस्ट कहते किसे हैं, एक हेक्टेयर से ज़्यादा लैंड हो और टेन परसेंट से ज़्यादा सघनता हो तो फॉरेस्ट है। अब वो फॉरेस्ट लगा हुआ था, अब उस फॉरेस्ट को हम क्या किए, नब्बे परसेंट से ज़्यादा उड़ा दिए, ठीक, तो वो हमारा क्या हो गया, डिफॉरेस्टेशन हो गया। ठीक, अगर नब्बे परसेंट से कम उड़ाए, मान लो भैया आप कह दो तुम हम अट्ठासी परसेंट उड़ा रहे हैं तो कहो हमारा डिफॉरेस्टेशन नहीं होगा, तो फॉर डिफॉरेस्टेशन नहीं होगा, उसको कहा जाएगा फॉरेस्ट डिग्रेडेशन। ठीक है, फॉरेस्ट में कमी हो रही लेकिन फॉरेस्ट उन्मूलन नहीं होगा, खत्म नहीं हो गए। ठीक, तो वनोन्मूलन और फॉरेस्ट डिग्रेडेशन में ये अंतर होता है। नब्बे परसेंट से अगर ऊपर खत्म कर दे रहे हो तो हमारा क्या है, डिफॉरेस्टेशन है। नब्बे परसेंट से कम खत्म कर रहे हो तो हमारा क्या है, फॉरेस्ट डिग्रेडेशन है। अब भैया क्या होते हैं कारण डिफॉरेस्टेशन की, क्यों हम लोग करते हैं? पहला तो हम लोग भैया agriculture के लिए काट डालते हैं पेड़ों को, agriculture के लिए वनों काटते जा रहे हैं हम लोग। जैसे स्थानांतरित कृषि आप लोग पढ़े होंगे, जैसे वियतनाम में रे के नाम से जाना जाता है, केरल में हमारे कुआरी कहते हैं उसको, ऐसे जो है बहुत सारे नामों से, और झूम कल्टीवेशन कहा जाता है नॉर्थ ईस्ट में, जो नॉर्थ ईस्ट में ही अपने यहाँ जो है फेमसली होता है। ठीक, तो ये हमारा जो झूम कल्टीवेशन होता है इसमें क्या करते हैं हम लोग, साल दर साल एक ही फसल उगाते रहते हैं। जैसे धान उगाए, उसके बाद फिर धान उगाए, उसके बाद फिर धान उगाए, साल दर साल एक ही फसल उगाते जा रहे हैं। अब जब साल दर साल एक ही फसल उगाते जा रहे हैं तो धीरे धीरे लैंड की जो उर्वरा शक्ति होती है वो खत्म होने लगती है। तो हम लोग क्या करते हैं, लैंड छोड़ देते हैं, उसके बाद नई जगह पेड़ जाएंगे काटेंगे, नई जगह पेड़ काट के क्या करेंगे, वहाँ खेती करेंगे। तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, लैंड रोटेशन फार्मिंग। लैंड को रोटेट कर रहे हैं, क्रॉप फिक्स रख रहे हैं, उगाएंगे धान कसम खा लिए, ठीक, मैया मैया वाली कसम खाएं, एकदम धान ही उगाएंगे, ठीक, लेकिन क्या करेंगे, लैंड को शिफ्ट कर लेंगे। तो इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं, झूमिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं, लैंड रोटेशन भी बोलते हैं, ठीक, बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है। वियतनाम में रे कहते हैं और इसको केरल में क्या कहते हैं, कुआरी कहते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं, इसके और क्या कारण है डिफॉरेस्टेशन की, वनों का चारागाह में परिवर्तित करना। अपने यहाँ तो खैर चारागाह राजस्थान वगैरह में थोड़ा बहुत भेड़ चराने के लिए थोड़ी बहुत जगहों को चारागाह बनाया गया है, लेकिन भैया ऑस्ट्रेलिया वगैरह में भूमध्य सागरीय जलवायु जहाँ पाई जाती है, शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु जहाँ पाई जाती है, बाबा हजारों एकड़ हजारों हेक्टेयर ज़मीन को क्या बना दिए, चारागाह बना दिए agriculture लैंड को, वन की लैंड को, ठीक, वनों को ख़त्म करके वहाँ क्या बना दिए, चारागाह बना दिए। भयंकर तरीके से भेड़ चराने जाते हैं हजारों हेक्टेयर तक, सोचो चले जाते हैं सौ सौ किलोमीटर भेड़ चराने, ठीक, सौ सौ किलोमीटर का एरिया पड़ा हुआ खाली एकदम चारागाह बना हुआ, ठीक। तो ये सब अपने यहाँ तो खैर उतना नहीं है, राजस्थान वगैरह में थोड़ा बहुत है, वहाँ भेड़ वेड़ थोड़ा पाली जाती है।
ठीक, आगे बढ़ते हैं। निर्माण कार्य के लिए वन विनाश। हम लोग भैया क्या करते हैं, निर्माण कार्यों के लिए जब 1860s का दशक था, 1860 का दशक था, तो उस समय क्या हुआ, औद्योगिक क्रांति जो है विश्व भर में फैल रही थी तेजी से। औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप क्या हुआ, हमारी जो जनसंख्या बढ़ रही थी, जनसंख्या बढ़ रही थी तो नगरीकरण बढ़ रहा था, नगरीकरण बढ़ रहा था तो विकास हो रहा था, विकास हो रहा था सड़कें बन रही थी, आवास बन रहे थे, रेलवे बन रहे थे, बहुत सारी चीज़ें बढ़ रही थी। और ये सब बन कैसे रही थी भैया, रेलवे का मतलब वन का विनाश करके सारी चीज़ें बन रही थी, वनों का विनाश करके, इकोलॉजिकल बैलेंस को बिगाड़ के। व्यापार में, व्यापार में हम लोग कागज़ है, लुगदी उद्योग है, दिया सलाई है, इमारतें हैं, पुल बनाना, रेल के डिब्बे, नाव, इन सब में क्या करते थे, लकड़ी का प्रयोग करते थे। तो लकड़ी के प्रयोग के लिए क्या करते थे, वनों को काट डालते थे। बहुत गलत बात है भैया। खनिज खनन की अगर बात किया जाए, राजस्थान के अरावली पर्वतीय क्षेत्रों में, राजस्थान में अरावली पर्वत श्रृंखला है, आप लोग देखे होंगे, तो राजस्थान वाला रीजन है, राजस्थान से लेकर पूरा दिल्ली तक जो है, गुजरात से लेकर दिल्ली तक पूरा फैली हुई अरावली, जिसकी सबसे ऊंची चोटी क्या है, गुरु शिखर है, 1722 मीटर ऊंची है अरावली की सबसे ऊंची चोटी, ठीक, गुरु शिखर है। अच्छा, यहीं पर माउंट आबू स्थित है, ठीक, दिलवाड़ा का जैन मंदिर यहीं पर स्थित है अरावली पर्वत पर। अब अरावली पर्वत के क्षेत्रों में क्या है, संगमरमर से बना है, आपको याद होगा, जो जैन मंदिर है दिलवाड़ा का, संगमरमर से बना है। तो वहाँ क्या होता है, संगमरमर और तांबा बड़ा ज़्यादा पैदा होता है। खेतड़ी है, क्योंकि राजस्थान में खेतड़ी जो है हमारा तांबे की खान है इतनी बड़ी, तो संगमरमर और तांबा जो वहाँ खूब पैदा होता है, तो संगमरमर तांबा का वहाँ से हम खनन करते हैं, और खनन करने के चक्कर में क्या करते हैं भैया, वहाँ पेड़ वेड़ काट डालते हैं हम लोग। इसके अलावा वनाग्नि, अगला पॉइंट है वनाग्नि। वनाग्नि आप लोग देखें, अभी उत्तराखंड में कुछ समय पहले फॉरेस्ट फायर लगी थी। इससे और बहुत बड़ी अगर बात किया जाए तो ऑस्ट्रेलिया में आप लोग देखे होंगे फॉरेस्ट फायर लगी होगी। इसका मुख्य कारण देखो, या तो ये प्राकृतिक हो सकता है या मानव जनित भी हो सकता है। प्राकृतिक में दो मेन कारण होते हैं। पहला तो बिजली चमक जाए। अब बिजली भैया चमकती है, जब बिजली आपस में चमकती है तो क्या होती है, गिरती है बिजली कहीं ना कहीं, क्योंकि निगेटिव चार्ज जब होता है तो जब जहाँ पर उसको पृथ्वी में पॉजिटिव चार्ज नजर आता है वहीं पर जो है बिजली क्या करती है, गिर जाती है। अब पेड़ों से जैसे उसको पॉजिटिव चार्ज मिलता है बिजली वहीं गिरती है तो पेड़ों में लग जाती है आग, और पेड़ों में आग तेजी से फैलती है तो जंगल में भैया आग बहुत तेजी से फैलती है, जल जाते हैं पूरे। तो ये वनाग्नि का काम हो जाता है। दूसरा, ये तो एक हो गया बिजली गिरना। दूसरा भैया आदमी जनित तो कैसे भी हो सकती है भैया। अब अभी कुछ साल पहले जो है अमोनियम नाइट्रेट रखे थे जंगल के एक साइड में, वहीं पे अगल बगल में जो है अमोनियम नाइट्रेट स्टोर करके रखे थे, ब्लास्ट हो गया था, वनाग्नि हो गई थी, थोड़ी बहुत वनों में आग लग गई थी, हालांकि उसको कंजर्व कर लिया गया था, नेशनल पार्क वहीं बगल में था, बचा लिया गया था, ठीक, लेकिन फिर भी बढ़ नहीं पाई, लेकिन ऐसा हो सकता है, मानव जनित हो जाएगा ये। इसके अलावा जब पेड़ में मतलब बड़े-बड़े जंगल लगे हुए हैं, जैसे अफ्रीका में हैवी हैवी जंगल्स हैं, ठीक, और ऑस्ट्रेलिया वगैरह में बड़े-बड़े जंगल हैं। अब इन बड़े-बड़े जंगलों में क्या होता है, धीरे-धीरे हवा चलती रहती है। हवा अगर तेज़ी से चल रही है तो पत्तियों के बीच में क्या होता है, आपस में घर्षण होता है। इस घर्षण से क्या होता है, ऊष्मा उत्पन्न होती है, जिसमें कभी-कभी इनमें आग लग जाती है। ये भी वनाग्नि का एक मुख्य कारण है। ऑस्ट्रेलिया में आग लगने का जो वैज्ञानिकों ने कारण बताया था वो यही बताया था कि तीव्र हवाओं से जो है आपस में घर्षण के कारण जो है वहाँ पर आग उत्पन्न हो गई थी। इसके अलावा एसिड रेन जो है हमारा बहुत नुकसान पहुंचाती है वनों को। एसिड रेन क्या होती है? एसिड रेन भैया हम लोग क्या करते हैं, फैक्ट्रियाँ खूब लगाते हैं, जो नाइट्रस ऑक्साइड है या सो टू है, इन सबको क्या करती हैं, रिलीज करती हैं। अब पानी बरसेगा कभी, पानी बरसेगा तो हम जो नाइट्रस ऑक्साइड क्या किए हैं, रिलीज किए हैं, ठीक है। आप समझो ये नाइट्रस ऑक्साइड हम लोग रिलीज किए हैं और ये पानी ऊपर से बरसा है एच टू ओ, ये हमारा मिल के दोनों क्या बना देंगे, एच एन ओ थ्री, जो कि क्या है, अम्ल है एक। एच एन ओ थ्री क्या है, एक अम्ल है, ठीक। इसके अलावा हम क्या किए, एस ओ टू रिलीज किए और हमारा एच टू ओ है। अभी S two O S O two मिलके क्या बना देगा, H two S O four बना देगा। ये हमारा क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड है, एसिड है ना। तो ये हमारा एसिड जो है जब बारिश में मिल जाता है, इसे नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जो है आपस में जब मिलती जाके हैं, मतलब जब पानी से मिलती जाके हैं तो क्या बनाती है, अम्ल बनाती है। और ये अम्लीय वर्षा जो है चार, अगर चार पीएच से कम हो जाती है तो जो है बहुत ज़्यादा वनों के लिए नुकसानदायक हो जाती है, ह्यूमन के लिए भी बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो जाती है, ठीक है। एसिड रेन हमारा इसे नुकसान पहुंचाती है, वन, वन मूलतः समाप्त कर देती है एकदम। इतना हम लोग N O two S O two निकालते हैं, आप देख रहे हैं यहाँ पर देखो ये हमारी फैक्ट्री है, फैक्ट्री से हमारा S O two N O two निकल रहा है, ये बादल में जो है पानी है, पानी में मिल रहा है, यहाँ पर एच एन ओ थ्री बना दे रहा है, H two S O four बना दे रहा है, इधर पेड़ खत्म हो जा रहा है, tree killed by the acid rain, देखो ये लिखा है tree killed by the acid rain, तो पेड़ मर जा रहे हैं भैया एसिड रेन के कारण, बहुत समस्या है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगर आगे समझे तो कॉन्सिक्वेंसेस क्या है डिफॉरेस्टेशन के, क्या उसके प्रभाव पड़ेंगे। जलवायु पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, आपको पता है ग्लोबल वार्मिंग भैया बढ़ेगी, पेड़ नहीं होंगे तो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो मेंटेनेंस होता था वो नहीं होगा, कार्बन डाइऑक्साइड जो है वायुमंडल में बढ़ जाएगी, जिससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। ग्लोबल वार्मिंग क्या होगा, इसके अलग टॉपिक है, उतना डिटेल में नहीं जाते हैं, फिलहाल इतना जानो पेड़ से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी अगर पेड़ नहीं रहेंगे। बाढ़ बार बार आएगी, पेड़ क्या करते हैं, बाढ़ों को रोक लेते हैं भैया, बाढ़ आती है तो बाढ़ को रोक लेते हैं, लेकिन भैया पेड़ नहीं रहेंगे तो बाढ़ आएगी। मृदा अपरदन में वृद्धि करेंगे, मिट्टी कट कट के जाएगी। पेड़ क्या होते हैं, जब अब पेड़ क्या करते हैं, पेड़ की जड़ें जो होती हैं वो क्या होती हैं, जमीन के अंदर फैली होती हैं। अब पेड़ की जड़ें जो होती हैं क्या होती हैं, ज़मीन के अंदर फैली होती हैं। अब पेड़ की जड़ें ज़मीन के अंदर ऐसे फैली हैं तो ये क्या करती हैं, मिट्टी को पूरा पकड़ के रखती हैं। और मिट्टी को पकड़ के रखती है तो ये कटने नहीं देती हैं। अब जब पेड़ ही नहीं रहेगा तो भैया मिट्टी भी कटेगी, तो मृदा अपरदन होगा, इरोजन होगा। जैव विविधता की कमी हो जाएगी, वन नहीं रहेंगे तो वन में रहने वाले कहाँ से रहेंगे। वनों में बहुत सारे जीव रहते हैं भैया, इतने सारे जानवर जो है जंगलों में रहते हैं, सब धीरे धीरे नष्ट हो जाएंगे क्योंकि भैया उनके लिए घर ही नहीं रह जाएगा। अच्छा, वन संरक्षण के प्रयास क्या क्या किए गए। पहला तो हमको करना क्या क्या है, रिफॉरेस्टेशन और एफॉरेस्टेशन के द्वारा वन क्षेत्र को बढ़ाना। अब रिफॉरेस्टेशन क्या है, जहाँ पहले जंगल था कट गया है, वहाँ पर री मतलब दोबारा लगा दो, री भैया रिफॉरेस्टेशन कर दो। और जहाँ जंगल नहीं था भैया नई नई जगह पे पेड़ लगाओ अब, तो उसे एफॉरेस्टेशन कहेंगे, ठीक। इसके अलावा वन में फैलने वाले रोग, वनाग्नि को रोकना। वनों में भैया जो रोग फैल जाते हैं, इतने सारे प्लांट डिजीज लगते हैं, तो उन डिजीजेस को रोक दो, वनाग्नि को रोक दो, ठीक है। जितने भी वन संसाधनों से बनने वाले जो हमारे जैसे दिया सलाई है, जितनी भी चीज़ें हैं, इन सबको हम क्या करें, रिप्लेस और रिसाइकल करने का प्रयोग करें, ठीक। जैसे अब हम क्या करें, बार बार पेड़ों को ना काटें, कागज़ बन गया है, कागज़ को क्या करें हम दोबारा फिर उसी कागज़ से जो है नया कागज़ बनाने की टेक्निक यूज़ करें, रिप्लेस और रिसाइकल करें, ना कि दोबारा पेड़ को काट के जो है नया प्रोडक्ट बनाएँ। ठीक, इसके अलावा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 चलाया गया सरकार के द्वारा, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 चलाया गया, इनके द्वारा वनों को संरक्षित करने के जो प्रयास किए जा रहे हैं उन, उनमें भी भागीदारी करें। ऐसे जो है उड़ीसा राज्य ने क्या किया, 1988 में संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम चलाया। क्या चलाया? संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम। किसने चलाया था? उड़ीसा सरकार ने। ठीक है, उड़ीसा गवर्नमेंट ने क्या चलाया था? संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम। कब चलाया था? 1980 में। तो ये भैया याद कर लो, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 है, संयुक्त वन प्रबंधन 1988 उड़ीसा में चला था। इसके अलावा चिपको आंदोलन, देख रहे हो कैसे चिपक चिपक के पेड़ बचा रही थी ये भैया, चिपक चिपक के पेड़ बचा रही है गौरा देवी हैं। अब गौरा देवी जो है, गौरा देवी और चंडी प्रसाद भट्ट थे दो जने। उत्तराखंड की बात है, चमोली जिले की। उत्तराखंड में चमोली जिले में 1974 में हुआ ऐसा कि जो है वनों को काटने के आदेश जारी हो गए। और वन को काटने के जब आदेश जारी हो गए तो चंडी प्रसाद भट्ट और गौरा देवी थी, इन्होंने क्या किया भैया, जहाँ पेड़ काटने गए गांव वाले जो है पेड़ों से चिपक चिपक के पेड़ बचा रहे हैं, कहे पेड़ चिपक जाए काटने नहीं देंगे, रोने लगे पेड़ से चिपक के हैं। अब भैया पेड़ कटने नहीं दिया। इसमें और एक प्रमुख नेता जो है सामने उभर के कुछ दिन बाद आए, सुंदरलाल बहुगुणा। आप लोग खूब नाम सुने होंगे सुंदरलाल बहुगुणा का, किससे संबंधित है? चिपको आंदोलन से। अब चिपको आंदोलन में जब भैया ऐसे कार्यक्रम चलने लगे तो भैया वन ऐसे बचेंगे, तुम्हारे यहाँ भी काटने आए तुम भी चिपक जाना, तुम भी बचा लेना। ठीक, तो ये कहाँ हुआ था? उत्तराखंड के चमोली जिले में 1974 में। नेता कौन कौन? चंडी प्रसाद भट्ट, गौरा देवी और सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक, इसके अलावा एक जो थे नेता, यही जो चिपको आंदोलन था उसी के कौन नेता थे, उनका नाम था विजय जड़धारी। अब विजय जड़धारी तो पहले तो वहाँ पेड़ और बचाए भैया चिपको में, उसके बाद थोड़ा और आगे बढ़े वो, थोड़ा और आगे बढ़े तो उन्होंने भैया उस समय 1987 की बात है, हरित क्रांति ताजी ताजी आई थी छाछठ सड़सठ में। अब हरित क्रांति जब ताजी ताजी आई थी भैया, तब हरित क्रांति जो है उसमें क्या कर रहे थे, नए नए बीजों का प्रयोग किया जा रहा था, नए नए बीजों का प्रयोग किया जा रहा था। तो साथ ही क्या किया जा रहा था, साथ ही भैया ये कर रहे थे कि जो मतलब मॉडर्न जो बीज थे उनको यूज कर रहे थे, पुराने बीजों को किनारे कर दे रहे थे, साथ ही नई नई फसलों का प्रयोग कर रहे थे। जैसे बड़ा उत्तराखंड में नारा चला था सोयाबीन उगाओ लाभ कमाओ, सोयाबीन उगाओ, मतलब सोयाबीन उगाने के लिए एकदम प्रेशर दे रहे थे लोग, सरकारें और वैज्ञानिक जो थे, कृषि वैज्ञानिक सब इसका सपोर्ट कर रहे थे। तो वहीं पर एक भैया बुद्धिजीवी विजय जड़धारी थे, नाम इनका जड़धारी था और जड़धारी की जगह थे बीजधारी। अब जड़धारी एक का थे, ये कहने लगे ऐसा है पुराने बीजों कंजर्व करना बहुत ज़रूरी है, अगर ये समाप्त हो गए तो आगे की जनरेशन जो हमारी होंगी वो ख़त्म हो जाएंगी, ख़राब हो जाएंगी। तो उन्होंने क्या किया, बीजों को संरक्षित करने के लिए 1987 में बीज बचाओ आंदोलन चलाया। बीज बचाओ आंदोलन चलाया। उसके बाद ये क्या करते थे, लोगों को जा जाके बहुत वैरायटी इनके पास भैया चौंतीस प्रकार के इनके पास जो है चावल की वैरायटी थी। सोचो अब हम लोग बाईस तो पढ़ रहे हैं, इतनी वैरायटी जो है, इतनी प्रकार की वैरायटी चावल की, गेहूं की, जौ की, हर चीज़ की इनके पास पुरानी पुरानी वैरायटी जो एकदम अब नहीं मिल रही थी, खत्म हो चुकी थी। इन्होंने सारी जो है खोज खोज के अपने पास कंजर्व करके रखी थी, बहुत सारी वैरायटीज़। ये जाके लोगों को देते थे बीज, ठीक है, उससे का उनसे क्या कहते थे, उनसे कहते थे अन्न खाबू बीज धड़ाबू, मतलब एक कहावत चला दिए थे कि भैया जो खाने वाली चीज़ है वो खाओ और बीजों को क्या करो, बचा के रखो, कंजर्व करके रखो। तो 1987 में कौन चलाया था बीज बचाओ आंदोलन? कौन चलाया था? विजय जड़धारी। ठीक, इसके बाद बात करते हैं मैनग्रोव वन की। भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए है। मैनग्रोव वन होते क्या हैं? जैसे मान लो भैया ये भारत का नक्शा है, हमें इतना ही बनाना आता है, इसे चार कोने बना दो, ये हमारा इसे ऊपर जो है बना दो जम्मू कश्मीर, इधर बना दो गुजरात, इधर हमारा बना दो क्या जो है हिमाचल प्रदेश। ये भैया भारत का नक्शा हो गया। इधर हमारी ये बंगाल की खाड़ी, इधर हमारा ये अरब सागर। अब बहुत सारी नदियाँ जो हैं ऐसे आके जो है इसमें बंगाल की खाड़ी में मिलती हैं, ठीक, बहुत सारी नदियाँ जो है अरब सागर में मिलती हैं, ठीक, कुछ इधर से बंगाल की खाड़ी में आती, जैसे गंगा यहाँ से आ रही है, ब्रह्मपुत्र यहाँ से आ रही है, ठीक, यहाँ माही और ये सब आ रही हैं, ठीक है, यहाँ पर गोदावरी गोदावरी जो है इधर आ रही हैं, ठीक, ये सारी नदियाँ जब यहाँ आती हैं तब जब ये नदियाँ यहाँ आकर मिलती हैं किससे? समुंदर से, तो बंगाल की खाड़ी में गिरेंगी, अरब सागर में कहीं ना कहीं गिरेंगी जाके। जब नदी समुंदर से मिलती है, अब नदी का भैया जल होता मीठा, आप लोग जानते हैं, समुंदर का जल होता खारा। अब नदी का अपना अलग बायोम है, समुंदर का अपना अलग बायोम है, और जब दो बायोम आपस में मिलते हैं उस क्षेत्र को आपको पिछले वीडियो में बताए थे क्या कहते हैं, उस क्षेत्र को कहते हैं हम इकोटोन। क्या कहते हैं? इकोटोन। तो ये नया इकोटोन डेवलप होगा जिसे हम लोग यहाँ कहते हैं लैगून। अब लैगून में भैया ये सब पेड़ उगते हैं, जहाँ पर नदी का मीठा जल समुंदर के खारे जल से मिलता है, वहाँ पर जो पेड़ उगते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? मैनग्रोव वनस्पतियाँ कहते हैं। ठीक, इतना समझ लो। अच्छा, अब इनमें कुछ खासियत पाई जाती है। क्या-क्या खासियत है आपको बताते चलते हैं। पहला तो ये मुख्यतः क्या होते हैं? सदाबहार होते हैं। भैया पानी की कोई समस्या है नहीं तो सदाबहार तो होने ही होने हैं। जहाँ पर्णपाती वन कहाँ पाए जाते हैं? पर्णपाती वन यानी डेसिडुअस प्लांट क्या होते हैं और सदाबहार वन क्या होते हैं? एवरग्रीन प्लांट। तो एवरग्रीन प्लांट वे होते हैं जो अपनी पत्तियों को कभी नहीं गिराते हैं। और पत्तियों को गिराते क्यों हैं? जो पर्णपाती वन होते हैं पत्तियाँ क्यों गिराते हैं? भैया पानी की कमी हो जाती है। अब पानी की कमी हो जाती है तो ये पत्तियाँ हैं, ठीक है, पत्तियाँ क्या करती हैं? करती हैं प्रकाश संश्लेषण करती हैं। इसके अलावा क्या करती हैं? ये करती हैं ट्रांसपीरेशन करती हैं, वाष्पीकरण करती हैं, ठीक, क्या करती हैं? ट्रांसपीरेशन करती हैं। अब वाष्पीकरण जब ये पत्तियां करती हैं तो इससे क्या होता है? जल की हानि होती है। अब वाष्पीकरण को कम करने के लिए जो पत्तियां होती हैं वो क्या कर लेती हैं भैया? गिर जाती हैं। पत्तियां गिर जाएंगी, पेड़ टूटा खड़ा भैया, जल, जल की हानि होनी नहीं। अब जल की हानि जब होनी नहीं भैया तो भैया वो हो गया तुम्हारा क्या? डेसिडुअस प्लांट। इसके अलावा सदाबहार प्लांट भैया पानी पर्याप्त है तो काहे सदाबहार, काहे पत्ती गिराएं, तो वो सदाबहार वन होते हैं। किस रीजन में पाए जाते हैं? पाए जाते हैं ट्रॉपिकल रीजन में, 25 डिग्री नॉर्थ से लेके 25 डिग्री साउथ। ये पृथ्वी है, यहाँ पर जो इसके बीच से बांट रहा है इसको बोलते हैं जीरो डिग्री अक्षांश। जीरो डिग्री अक्षांश इसके ऊपर बढ़ोगे तो ये 25 डिग्री नॉर्थ जाएगा कहीं ना कहीं, इधर आओगे तो 25 डिग्री साउथ होगा कहीं ना कहीं। जैसे यहाँ से 1 2 3 4 ऐसे बढ़ते जाओगे तो 25 कहीं ना कहीं आएगा ना।
तो इस क्षेत्र के बीच में सबसे ज़्यादा मैनग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। अब ऐसा क्यों है भैया, इसी क्षेत्र में क्यों पाई जाती हैं? क्योंकि इनको चाहिए होती है गर्मी, सोलर एनर्जी बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। सूर्य का प्रकाश आप लोग को पता है यहीं बहुत ज़्यादा होता है, जो हमारा जीरो डिग्री के आसपास का क्षेत्र है यहाँ सूर्य का प्रकाश ज़्यादा होता है। तो हाई सोलर विकिरण यहाँ पर गिरती है और सोलर विकिरण जरूरी होती है लवणीय जल को जड़ के द्वारा फिल्टर करने के लिए। अब इनकी जड़ें कहाँ रहती हैं भैया? जड़ें रहती हैं पानी में, और पानी कैसा होता है? लवणीय होता है, साल्टी होता है। तो साल्टी वाटर को छानने के लिए इनकी जो जड़ें होती हैं वो कब काम कर पाती हैं? जब तेजी से भैया क्या होगा, हमारा जो है प्रकाश होगा। तो इसीलिए जो है कहाँ पाया जाता है, 25 डिग्री नॉर्थ से 25 डिग्री साउथ के बीच में पाई जाती हैं। इनमें पाई जाती है स्टिल्ट रूट। अब स्टिल्ट रूट क्या होती है, जरा फोटो देख लो। देख रहे हो ये फोटो दिख रहा है, ये पेड़ तो ऊपर लगा, लेकिन ये पेड़ से जो है जड़ें, जैसे ये पेड़ लगा है, ये पेड़ लगा है, यहाँ से जड़ें ऊपर से, जड़ सतह के ऊपर से जड़ें निकल के आ रही हैं, ठीक है, वो जमीन में घुस रही हैं, तो इन्हें बोला जाता है स्टिल्ट रूट। तो इनमें क्या पाई जाती है, स्टिल्ट रूट पाई जाती हैं। इनमें पाई जाती है विविपैरी। जब पिछले वीडियो में आपको बताए थे विविपैरी क्या होता है, जब पेड़ पर लगे लगे बीज जम जाए तो उसे बोलते हैं विविपैरी, ठीक। विविपैरी बोलते हैं पेड़ पर लगे लगे बीज जम जाना, ठीक। अब पेड़ पर लगे लगे जब बीज जम जाए तो उसे विविपैरी कहते हैं। तो जर्मिनेशन, अब भैया अगर पानी में गिर जाए बीज तो साल्टी बीज है, साल्टी पानी है, वहाँ पर बीज जमेगा नहीं, तो इसीलिए क्या होता है यहाँ पर विविपैरी पाई जाती है। बड़ी जुगाड़ी भैया आदमी भगवान मतलब जहाँ बैठाएं जिसको बड़ा होशियारी से बैठाएं, हर चीज़ उसके अंदर डाल दिए कि तुम यहाँ इसे कंजर्व कर सकते हो, ठीक। अब मैनग्रोव्स के महत्व की बात कर लो तो प्राकृतिक शरण स्थल का काम करते हैं भैया। नदी और समुद्र का इकोटोन है, इकोटोन में आपको बताया थे बायोडाइवर्सिटी बहुत अधिक होती है, तो उस बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने के लिए पेड़ काम करते हैं। वहाँ जितने शैवाल, मछलियाँ, झींगा, पक्षी, बंदर, केकड़ा, घोंघे, इसके अलावा कच्छ के मैनग्रोव में जो है जंगली गधे जो कि इंडेंजर्ड कैटेगरी में है वो भी पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर क्या पाई जाती है हमारी बहुत सारी स्पीसीज पाई जाती हैं, जैसे शंख मीन, जैसे सेल फिश पाई जाती हैं, ठीक। इसके अलावा यहाँ पर पाई जाती है तुम्हारी वाटर कैट, ठीक, जो तुम्हारी समुद्री बिल्ली है वो पाई जाती है यहीं पर, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं। इसके अलावा ये प्राकृतिक जल शोधक का काम करते हैं। अब इनकी जड़ें जो होती हैं, इनकी जड़ों पर पाए जाते हैं स्पंज, इन पर पाए जाते हैं स्पंज और पाए जाते हैं सेलफिश। सेलफिश मतलब सेलफिश मतलब वो सेल्फिश वाला सेल्फिश नहीं, सेलफिश, सेल्फ मतलब शंख, सेल मतलब शंख और फिश मतलब मीन मछली, ठीक। तो शंख में जो मछलियाँ रहती हैं सेलफिश पाई जाती हैं और स्पंज पाए जाते हैं। अब ये जड़ों से चिपके रहते हैं। अब ये जब जड़ों से चिपके रहते हैं तो ये क्या करते हैं, ये तुम्हारे जो है क्या करते हैं, जो पानी जाता है नदी से समुंदर में, उसको साफ करने का काम करते हैं, वाटर प्यूरिफिकेशन का काम करते हैं, जिससे जो है समुद्र में साफ पानी जाता है, समुद्र का पानी गंदा नहीं होने पाता है, जो कोरल रीफ के लिए बहुत अच्छा होता है। अब कोरल रीफ क्या होती है, समुंदर में रहने वाला एक जीव होता है भैया कोरल रीफ, जो धीरे धीरे क्या करता है, मूंगे के आकार में जो है क्या करता है, चट्टान बनाता चला जाता है, द्वीप बना देता है धीरे धीरे। कोरल रीफ के लिए अलग से वीडियो आना है, इसलिए बहुत डिटेल्स यहाँ पर आप मत लीजिए, ठीक। इसके अलावा सूर्य की पराबैंगनी किरणों से बचाते हैं कैसे, पहले तो मैनग्रोव पौधों की पत्तियों में पाया जाता है एक तत्व, इसे बोलते हैं लिवोनॉइड। अब ये लिवोनॉइड क्या करता है, ये पराबैंगनी किरणों में, पराबैंगनी जो बी किरण जो सबसे ज़्यादा नुकसानदायक होती है, उसी को ये क्या करता है, कंजर्व कर लेता है। अभी लोगों के लिए है नुकसानदायक, कंजर्व कर लेता है, बचा लेता है पराबैंगनी किरणों से आगे। ग्रीन हाउस इफेक्ट को कम करता है। आपको बता चुके ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है। पहली बात तो प्रकाश संश्लेषण करेगा। ग्रीन हाउस ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट आपको थोड़ा सा बता देते हैं। जैसे मान लो भैया हम लोग क्या कर रहे हैं, खूब प्रदूषण कर रहे हैं, इससे क्या हो रहा है, वायुमंडल में सी ओ टू बढ़ जा रही है, ठीक, सी ओ टू बढ़ जा रही है, सी और सी एच फोर बढ़ जा रही है, नाइट्रस ऑक्साइड बढ़ जा रही है, सी एफ सी, बहुत सारी गैसें बढ़ जा रही हैं। अब एक गैसें क्या हो रही, कंजर्व हो जा रही है। अब दिन के समय जो प्रकाश आता है, इसे मान लो लाइट आती है वापस, इसको रात में रिफ्लेक्ट होकर वापस जाना होता है, और रिफ्लेक्ट होकर वापस जाना होता है तो हम लोग यहाँ क्या किए, गैसों का एक आवरण बना दिए हैं। अब गैसों का एक आवरण बना दिए तो इसको वायुमंडल से बाहर जाने नहीं देता गर्मी को, ये दोबारा क्या करता है, रिटर्न कर देता है कहाँ, पृथ्वी पर ही। अब यही हमारा क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। एक्चुअली बात पूरी समझ में आई। देखो ये हमारा है, ये सूर्य का कहाँ है, ये हमको भेजते हैं एनर्जी, ठीक, ये एनर्जी भेजते हैं हमको किस फॉर्म में, शॉर्ट वेव रेडिएशन के रूप में। अब हमारी ये रात में, दिन में तो ये हम एनर्जी लेते हैं, रात में इसको हमें रिटर्न करना होता है कहाँ, वायुमंडल में दोबारा, किस रूप में, लॉन्ग वेव रेडिएशन के रूप में, ठीक, शॉर्ट वेव रेडिएशन में आती है और लॉन्ग वेव रेडिएशन में वापस करना होता है। ये हमारी सामान्य घटना है, जितना टेम्परेचर है उतना वापस कर दो। लेकिन हम लोग किए क्या, हम लोग कर दिए यहाँ पर पॉल्यूशन, पॉल्यूशन करके यहाँ पर C O two, C H four, nitrous oxide, C F C, इनकी सबकी गैस की परत चढ़ा दी है। अब ये परत क्या करती है, जो लॉन्ग वेव रेडिएशन इसको कर लेती है कंजर्व, कंजर्व करके इसको क्या करती है, फिर पृथ्वी की ओर घुमा देती है। इससे हमारा धीरे धीरे क्या हो रहा है, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ता चला जा रहा है, जिसे हम लोग बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। बात समझ में आई। तो इस ग्रीन हाउस इफेक्ट को क्या करते हैं, पौधे जो होते हैं वो क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करेंगे, मैनग्रोव्स प्रकाश संश्लेषण करेंगे, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड जो है क्या करेंगे, वो खुद कंजर्व कर लेंगे, तो इससे क्या होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट कम हो जाएगा। राइजोफोरा इसके अलावा जो होता है, राइजोफोरा एक प्रजाति है इसमें, वो क्या करती है, कार्बन को मिट्टी में संचित करने की क्षमता रखती है। राइजोफोरा एक मतलब पेड़ है जो मैनग्रोव्स वन में उगता है, वो क्या करता है, कार्बन को मिट्टी में दबाने की क्षमता रखता है। इसे बोलते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, कार्बन पृथकीकरण हिंदी में, ठीक। तो ये कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन काम करता है राइजोफोरा। बहुत सारे प्लांट करते हैं और हम लोग आर्टिफिशियली भी अब यूज कर रहे हैं इसका। अब सबसे एक ही तरीका भी बचा जिससे जो है कार्बन को कम किया जा सकता है। इसके अलावा मैनग्रोव्स की अगर बात किया जाए तो ज्वारी बाढ़ को कम करता है भैया, बाढ़ वाढ़ को भैया रोक देता है, जितनी बाढ़ आने वाली होती है टिडल बाढ़ भैया, मतलब ज्वार भाटा सुनिए ना, जो ज्वार आता है नहीं, बाढ़ ऊपर से आती है इसे, तो उसको क्या करती है, रोक देते हैं पेड़ भैया सामने लगे आगे आने नहीं देते हैं। सुनामी है, जितना चक्रवात है, सब क्या करते हैं, यहीं टकरा के रह जाते हैं, ठीक। इसके अलावा इनसे लकड़ी, दवाई, खाद सब मिलती है, खाद्य सामग्री मिलती है। इन्हीं में जैसे दवाई की बात करें तो एबिसीनिया नाम का एक पौधा पाया जाता है। इस पौधे से क्या होता है, इसके पौधे में गोंद होती है, गोंद से क्या बनता है, गर्भ निरोधक दवाई बनती है, ठीक। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी बन जाती हैं हमें मैनग्रोव से प्राप्त होती हैं। भारत में अगर मैनग्रोव्स देखा जाए कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो बताए थे जहाँ नदी मिलेगी।
एक नदी यहाँ से आती जिसका नाम है गंगा, एक नदी यहाँ से आती जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र। ये दोनों जो है मिल के यहीं पे गिरती आके हैं, वहाँ पर एक जो है बनता है मैनग्रोव जिसे बोलते हैं सुंदरबन मैनग्रोव। ठीक, सुंदरबन डेल्टा पे बनता है सुंदरबन मैनग्रोव। सिंपल सी बात है, भारत का सबसे बड़ा मैनग्रोव है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, विश्व का सबसे बड़ा मैनग्रोव है। इसके अलावा दूसरा यहीं पे एक नदी आके बहती है जिसका नाम है महानदी, तो महानदी मैनग्रोव बनेगा। यहीं पर कृष्णा गोदावरी नदियाँ डेल्टा बनाती हैं, तो वहाँ पर जो है कृष्णा गोदावरी डेल्टा पर कृष्णा गोदावरी मैनग्रोव बन गया। यहाँ पर पिचावरम जो है एस्चुरी बनती है, पिचावरम एस्चुरी, और यहाँ पर मुत्थुपेट, पिचावरम और मुत्थुपेट जो है ये हमारा क्या है, यहाँ पर आके जो है दो बनते हैं, कहाँ, तमिलनाडु में। पिचावरम और मुत्थुपेट कहाँ है मैनग्रोव, तमिलनाडु में। इसके अलावा यहाँ पर गल्फ ऑफ कच्छ, ये हमारा कच्छ की खाड़ी है, तो गल्फ ऑफ कच्छ यहाँ पर बनेगा एक, उसी के नाम पे रख दिए गल्फ ऑफ कच्छ। इसके अलावा भावनगर एस्चुरी, भावनगर यहाँ पर एक शहर है, तो भावनगर में क्या है, भावनगर एस्चुरी बना दिए। मुंबई मैनग्रोव्स, मुंबई हमारा एक शहर है, तो वहाँ पर जो नदी जाके गिरती है वहाँ पर जो है वो मैनग्रोव बना देती है। जुआरी नदी, जुआरी गोवा की एक फेमस नदी है जुआरी नदी, वो जो है जहाँ पर अरब सागर में मिलती है वहाँ पर जुआरी एस्चुरी बना दिए, जुआरी मैनग्रोव। यहीं पर ऐसे जो है कोंदापुर मालपा, कोंदापुर मालपा एरिया, यहाँ पर एक मैनग्रोव है। इसके अलावा कोचीन में एस्चुरी है। इसके अलावा हमारा अंडमान निकोबार में भी हमारा क्या है, ये हमारे जो है मैनग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। ठीक, इसको आप थोड़ा सा देख लीजिएगा एक बार, कहाँ कहाँ कौन सी है। सुंदरबन आपको बता दिए, महानदी बता दिए, इधर आप देख रहे सुंदरबन, महानदी, गोदावरी कृष्णा, पिचावरम, मुत्थुपेट। ठीक, इधर हमारा गल्फ ऑफ कच्छ, भावनगर, मुंबई, जुआरी, कोदापुर मालपा और कोचीन, ये हमारी इतनी सारी मैनग्रोव वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। आप एक बार देख लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। अब अगला जो हमारा टॉपिक होने वाला है नेक्स्ट Natural resources पे होगा। आप अगर इसको थोड़ा सा रिवीजन करने के इच्छुक हैं तो आप या तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए, नहीं तो आप अगर चाहें तो टेंथ की आपको जो एनसीईआरटी हमारी मिलती है जियोग्राफी की, वो हमारी Natural resources पे ही है, लगभग आपका सोर्स जो है वहाँ पर हमारा ये मिल जाएगा आपको। ठीक है, आप टेंथ की एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, या हमारे फेसबुक ग्रुप से जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके बाद आप जुड़ के जो है वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, आप जुड़ते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, तभी तो भैया मज़ा आएगा। इतनी मेहनत कर रहे, थोड़ा तो फायदा दो हमको भी। चलो जुड़ते रहो, धन्यवाद।